प्यारे बच्चों, हम जान गए हैं दहन और ज्वाला क्या होते हैं। आग का नाम सुनते ही सब लोग डर जाते हैं। अगर ये आग जंगल में लग जाए, किसी घर में लग जाए, किसी कमरे या चलती हुई बस में लग जाए और तो और किसी सिलेंडर में लग जाए तो सबकी जान आफत में आ जाती है। तो आज हम आपको बताएंगे कि अगर आग लग जाए तो आग बुझाने के सबसे अच्छे तरीके क्या हैं। किचन में रखे एलपीजी गैस सिलेंडर को आग लग जाए तो बिल्कुल भी ना घबराएं। सिलेंडर में एकदम से ब्लास्ट नहीं होता है। ये प्रेशर के साथ आग भी बाहर की ओर फेंकता है। ऐसे में हो सके तो सिलेंडर को खुले स्थान पर ले जाएं। सबसे पहले एक कपड़ा गीला कर लें, क्योंकि सूखा कपड़ा खुद आग पकड़ लेता है। और इस गीले कपड़े को इस तरह से सिलेंडर को लपेट दें जिससे आग तुरंत बुझ जाएगी, क्योंकि ढकने से आग को मिलने वाली ऑक्सीजन की सप्लाई रुक जाएगी और आग बुझ जाती है। अब आराम से रेगुलेटर को बंद कर लें। अब हम आपको Fire Extinguisher की सहायता से आग बुझाने का तरीका बताएंगे। आप सभी ने ये सिलेंडर, जिसे हम Fire Extinguisher कहते हैं, स्कूल, ऑफिस, बस या अन्य जगहों पर देखा ही होगा। इसे लेते समय सबसे पहले इस सील को ज़रूर चेक कर लें कि सील लगी हुई है या नहीं। इसके बाद प्रेशर मीटर पर प्रेशर भी चेक करें। अगर सुई ग्रीन जोन में है तो ये यूज़ करने योग्य है। अगर ये आगे की तरफ के रेड जोन में है तो मतलब ओवर प्रेशर है, ज़्यादा प्रेशर है। और अगर सुई पिछले रेड जोन में है तो इसका अर्थ है लो प्रेशर है, तो आग बुझाने में ज़्यादा मदद नहीं करेगा। ये है इसकी पाइप, इसे इस तरह से लगा कर रखें। इस लगी हुई सील को हटा दें और सेफ्टी क्लिप को धीरे से खींचकर निकाल लें। इसके साथ ब्लू कलर के सेफ्टी ब्लॉक को भी हटा दें। अब हम आग बुझाने के लिए तैयार हैं। प्यारे बच्चों, ये तो आपको पता ही है कि Fire Extinguisher किस सिद्धांत पर काम करता है। इससे निकलने वाली कार्बन डाइऑक्साइड गैस आग को कंबल की तरह लपेट लेती है, जिससे आग और ऑक्सीजन के बीच का संपर्क टूट जाता है। ये गैस ठंडी होने पर फैलती है और आग के ताप को भी कम करती है। आइए एक गतिविधि के माध्यम से इस चीज़ को दर्शाएं कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस किस तरह आग को बुझाती है। इस गतिविधि के लिए एक बड़ी कटोरी लें, और एक छोटी कटोरी लें। इसके साथ हमारे पास दो कैंडल्स भी होनी चाहिए, एक बड़ी कैंडल और एक छोटी कैंडल। इसके अलावा सिरका और बेकिंग पाउडर लें। छोटी कटोरी को बड़ी कटोरी में रख दें। अब इसके अंदर दोनों कैंडल्स, एक छोटी मोमबत्ती और एक लंबी मोमबत्ती, दोनों को अच्छे से टिका दें। छोटी प्याली में ही थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल लें। दोनों कैंडल्स को जला लें। अब बेकिंग सोडे से भरी प्लेट में सिरका यानी विनेगर डालिए। ध्यान रखें कि सिरका मोमबत्तियों पर नहीं गिरे। आप देखेंगे झाग उत्पन्न हो रहा है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस पैदा हो रही है और इसके कारण मोमबत्तियां बुझ जाती हैं। यही सिद्धांत Fire Extinguisher भी काम करता है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस के प्रयोग से आग को बुझा देता है।